अनुसूची या शेड्यूल किसे कहते हैं? दोस्तों, अनुसूची किसी लेख से जुड़े हुए पूरक विवरण या कथन होते हैं और किसी अनुसूची में संविधान के किसी निश्चित अनुच्छेद के संबंध में प्रावधान शामिल होते हैं। अनुसूची में संविधान के किसी निश्चित अनुच्छेद की व्याख्या भी निहित होती है। दोस्तों, अनुसूचियां संविधान का भाग हैं अथवा नहीं? तो अनुसूचियां संविधान का भाग होती हैं और वे संसद के संशोधन शक्ति के अधीन आती हैं। संवैधानिक उपबंधों के अनुसार कुछ अनुसूचियों में संशोधन के लिए संशोधन की विशेष प्रक्रिया प्रयोग में लाई जाती है, जबकि कुछ अनुसूचियां संसद के द्वारा साधारण प्रक्रिया द्वारा संशोधित की जा सकती हैं। दोस्तों, भारत के संविधान में मूल रूप से आठ अनुसूचियां थीं, लेकिन वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या बारह है। आइए जानते हैं बारह अनुसूचियां और उनमें संबंधित विषय या प्रावधान कौन-कौन से हैं। सबसे पहले हम जानेंगे दोस्तों पहली अनुसूची या प्रथम अनुसूची के बारे में। तो प्रथम अनुसूची में भारतीय संघ के घटक राज्यों और संघ शासित प्रदेशों का उल्लेख किया गया है। तो भारतीय संघ के घटक राज्य कितने हैं दोस्तों? वर्तमान में भारतीय संघ में 28 राज्य और 8 संघ शासित प्रदेश हैं। तो प्रथम अनुसूची भारतीय संघ के घटक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों यानी संघ राज्य क्षेत्रों का वर्णन किया गया है और वर्तमान में भारतीय संघ में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो पहली अनुसूची भारतीय संघ के घटक राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों के बारे में उल्लेख किया गया है इसमें। दूसरी अनुसूची क्या है? तो दोस्तों दूसरी अनुसूची में देखिए भारतीय राजव्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों को प्राप्त होने वाले वेतन, भत्ते और पेंशन आदि का उल्लेख किया गया है। तो दूसरी अनुसूची में भारतीय राजव्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों को प्राप्त होने वाले वेतन, भत्ते और पेंशन का उल्लेख है। इन पदाधिकारियों में दोस्तों राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति और उपसभापति, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश और भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक शामिल हैं। तो आपने जान लिया दूसरी अनुसूची में भारतीय राजव्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते और पेंशन आदि का उल्लेख किया गया है। आइए जानते हैं तीसरी अनुसूची के संबंध में। दोस्तों तीसरी अनुसूची में विभिन्न पदाधिकारियों द्वारा पद ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप दिया गया है। तो तीसरी अनुसूची में विभिन्न पदाधिकारियों जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्रियों, उच्चतम और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा पद ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ का उल्लेख है।
चौथी अनुसूची दोस्तों, चौथी अनुसूची बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें विभिन्न राज्यों और संघीय क्षेत्रों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व या सीटों का आवंटन किया गया है। तो दोस्तों, चौथी अनुसूची में विभिन्न राज्यों और संघीय क्षेत्रों के राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है। पांचवी अनुसूची के बारे में जानते हैं। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उपबंध है। तो देखिए, पांचवी अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख किया गया है। छठवीं अनुसूची देखते हैं दोस्तों। देखिए, छठवीं अनुसूची में जो राज्य हैं उनका विवरण दे दिया गया है। इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम चार राज्यों का उल्लेख किया गया है। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान छठवीं अनुसूची में दिया गया है। भारतीय संविधान की जो सातवीं अनुसूची है दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस अनुसूची में केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों के बंटवारे के संबंध में उल्लेख किया गया है। दोस्तों, सातवीं अनुसूची में तीन सूचियां शामिल हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। देखिए, अब इन तीनों सूचियों के बारे में हम जान लेते हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के बारे में। पहली सूची दो, जो है दोस्तों, ये संघ सूची है और इस सूची में दिए गए विषयों पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। संविधान लागू होने के समय इसमें सत्तानवे विषय शामिल थे, लेकिन वर्तमान में इसमें विषयों की संख्या एक सौ है। दूसरी सूची राज्य सूची है और इस सूची में दिए गए विषयों पर राज्य सरकारें कानून बनाती हैं। दोस्तों, राष्ट्रीय हित से संबंधित होने पर केंद्र सरकार भी इस विषय पर कानून बना सकती है। संविधान लागू होने के समय राज्य सूची के अंतर्गत छाछठ विषय शामिल थे, लेकिन वर्तमान में इसमें इकसठ विषय हैं। तीसरी सूची समवर्ती सूची है, आप जानते हैं। इस सूची में कानून बनाने का जो कार्य है या अधिकार है, इस पे केंद्र और राज्य सरकारें दोनों ही कानून बना सकती हैं, लेकिन कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होता है। राज्य सरकार द्वारा बनाया गया कानून केंद्र सरकार के कानून बनाने के साथ ही समाप्त हो जाता है। और संविधान के लागू होने के समय दोस्तों, समवर्ती सूची में कुल सैंतालीस विषय थे और वर्तमान में इसमें बावन विषय हैं। तो सातवीं अनुसूची में दोस्तों संघ, राज्य और समवर्ती सूची का प्रावधान है। और कभी-कभी ये प्रश्न भी पूछ लेता है कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में वर्तमान में विषयों की संख्या कितनी है। तो एक सौ इकसठ और बावन विषय जो हैं ये क्रमशः संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में शामिल हैं।
देखिए, आठवीं अनुसूची के बारे में जानते हैं। दोस्तों, आठवीं अनुसूची जो है ये भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख इसमें किया गया है। मूल रूप से आठवीं अनुसूची में कुल 14 भाषाएं थीं। देखिए, आठवीं अनुसूची मान्यता प्राप्त भाषाओं की सूची है, इसमें 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। मूल रूप से आठवीं अनुसूची में 14 भाषाएं थीं, लेकिन देखिए यहाँ पर 1967 में 21वां संविधान संशोधन से सिंधी भाषा को, उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवां संशोधन से कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को, और 2003 में बानवेवां संशोधन से मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को आठवीं अनुसूची में शामिल कर लिया गया है। तो दोस्तों, पहले जहां आठवीं अनुसूची में मूल रूप से 14 भाषाएं थीं, विभिन्न संविधान संशोधनों के द्वारा इसमें भाषाओं को शामिल कर लिया गया है और अब आठवीं अनुसूची में भारत की 22 मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं। आइए देखते हैं नौवीं अनुसूची। दोस्तों, अब नौवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची हमने प्रारंभ में भी बताया है कि मूल संविधान में केवल आठ अनुसूचियां थीं, तो इसलिए एक प्रश्न ये बनता है कि भारतीय संविधान में संशोधन के द्वारा किन अनुसूचियों को शामिल किया गया है। तो चार अनुसूचियां हैं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची, ये भारतीय संविधान में संशोधन के द्वारा जोड़ी गई हैं। दोस्तों, नौवीं अनुसूची संविधान में ये अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम 1951 के द्वारा जोड़ी गई है और इसमें क्या है कि इसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है और इस अनुसूची में शामिल विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती और वर्तमान में नौवीं अनुसूची में दो सौ चौरासी अधिनियम वर्णित हैं। दोस्तों, एक और जानकारी बता दें कि अब तक ये माना जाता था कि संविधान की नौवीं सूची में जो शामिल कानून हैं उनकी न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती है, लेकिन 11 जनवरी 2007 के संविधान पीठ के एक निर्णय द्वारा ये स्थापित किया गया है कि नौवीं अनुसूची में शामिल किसी भी कानून को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि वह मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है तथा उच्चतम न्यायालय इन कानूनों की समीक्षा भी कर सकता है। तो नौवीं अनुसूची में जो शामिल कानून थे या विषय थे, पहले इनको कानून में या न्यायालय में इनकी समीक्षा नहीं की जा सकती थी, लेकिन वर्तमान में जो है संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल कानूनों की न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के द्वारा ये व्यवस्था दे दी गई है। नौवीं अनुसूची दोस्तों, ये संविधान संशोधन, प्रथम संविधान संशोधन 1951 के द्वारा जोड़ी गई थी और राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण के संबंध में विशिष्ट नियम और अधिनियम है इसमें। अब आइए देखते हैं दसवीं अनुसूची के बारे में। दोस्तों, दसवीं अनुसूची ये संविधान में बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस के द्वारा जोड़ी गई थी। और दसवीं अनुसूची दल बदल से संबंधित जो है प्रावधानों का उल्लेख किया गया है और इसमें दल बदल या परिवर्तन के आधार पर निर्भरता के बारे में उपबंध किया गया है। ग्यारहवीं अनुसूची, दोस्तों ये अनुसूची संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ी गई है। दोस्तों तिहत्तरवां संविधान संशोधन कहीं-कहीं उन्नीस सौ बानवे देता है, लेकिन तिहत्तरवां संविधान संशोधन ये 25 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रवृत्त हुआ था। तो ग्यारहवीं अनुसूची ये संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ी गई है। और दोस्तों इसमें पंचायती राज संस्थाओं को कार्य करने के लिए 29 विषयों का प्रावधान या उल्लेख किया गया है। तो याद कर लीजिए, ग्यारहवीं अनुसूची संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ी गई है। इसमें पंचायतों के अधिकार, प्राधिकार, दायित्व और कार्य से संबंधित 29 विषयों का उल्लेख किया गया है। बारहवीं अनुसूची, दोस्तों ये अनुसूची संविधान में चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ी गई। चौहत्तरवां संविधान संशोधन 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे से प्रवृत्त हुआ था। इसमें शहरी क्षेत्र की स्थानीय स्वशासन संस्थाओं के अधिकार, प्राधिकार और कार्य करने के 18 विषय जो है शामिल किए गए हैं या 18 विषय प्रदान किए गए हैं। तो दोस्तों इसमें हमने आज की वीडियो में भारतीय संविधान की अनुसूचियों के बारे में पढ़ा। भारतीय संविधान में मूल रूप से 8 अनुसूचियां थीं, लेकिन 4 अनुसूचियों को बाद में संविधान संशोधनों द्वारा शामिल किया गया है। वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या 12 है। अब आइए जान लेते हैं कि भारतीय संविधान में अनुसूचियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न क्या बनते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न बनता है कि भारतीय संविधान में कुल अनुसूचियों की संख्या कितनी है। तो आप जानते हैं भारतीय संविधान में वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या 12 है। इसके अलावा एक प्रश्न पूछता है कि भारतीय संविधान में किन अनुसूचियों को संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया। तो देखिए, भारतीय संविधान में चार अनुसूचियां, देखिए नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची को संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। एक प्रश्न ये बनता है कि भारतीय संविधान की दी गई अनुसूचियों में कौन से एक राज्य के नामों की सूची और उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देता है। तो आप जानते हैं पहली अनुसूची राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों के बारे में उपबंध करता है। दूसरी अनुसूची संवैधानिक अधिकारियों के वेतन और भत्तों के बारे में उपबंध करती है। तीसरी अनुसूची के द्वारा जो है विभिन्न पदाधिकारियों द्वारा लिए जाने वाले शपथ का प्रारूप दिया गया है। और चौथी अनुसूची में राज्यसभा में स्थानों का आवंटन दिया गया है। एक प्रश्न ये बनता है कि यदि भारत संघ के भारत संघ में एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान की किस अनुसूची में एक को अवश्य संशोधित करना पड़ेगा।
तो दोस्तों, यदि भारत संघ के एक नए राज्य का सृजन करना हो तो पहली अनुसूची यानी जो अनुसूचियां हैं उसमें पहली अनुसूची को अवश्य ही संशोधन करना पड़ेगा। एक प्रश्न ये आता है कि भारत के संविधान की चौथी अनुसूची में क्या विवेचित किया गया है? तो दोस्तों, भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची राज्यसभा में स्थानों के आवंटन से संबंधित है। इसके अलावा देखिए, एक प्रश्न ये बनता है दोस्तों कि भारत के संविधान की कौन सी एक अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है? तो आप जानते हैं भारत के संविधान की दसवीं अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है और ये अनुसूची बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के द्वारा जोड़ी गई है। इसके अलावा दोस्तों, एक प्रश्न ये है कि भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो आप जानते हैं दल बदल विरोधी अधिनियम से। और इसके अलावा भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में कितने विषय शामिल हैं? तो इसके बारे में हमने बता दिया है कि सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का प्रावधान है। संघ सूची में सौ विषय, समवर्ती सूची में इकसठ, राज्य सूची में इकसठ विषय और समवर्ती सूची में बावन विषयों का उल्लेख किया गया है। इसके अलावा दोस्तों, एक प्रश्न ये बनता है, कोहिलो केस भारत के संविधान की किस अनुसूची से संबंधित है? तो कोहिलो केस दोस्तों संविधान की नौवीं अनुसूची से संबंधित है। I R Coelho बनाम तमिलनाडु राज्य में न्यायालय ने नौवीं अनुसूची की संवैधानिकता के संबंध में टिप्पणी की थी, जिसके अनुसार नौवीं अनुसूची में उल्लिखित सभी विषय न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत आते हैं। दोस्तों, नौवीं अनुसूची को प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा जोड़ा गया था और इसमें यह प्रावधान किया गया था कि इस इस अनुसूची में शामिल विषय न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत नहीं आते हैं, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार नौवीं अनुसूची में शामिल विषय भी न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत आ, आ गए हैं। एक प्रश्न और बनता है, भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए उपबंध हैं? तो उत्तर है दोस्तों पांचवी अनुसूची। देखिए, संविधान की पांचवी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम से भिन्न भारत के सभी राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण संबंधी उपबंध शामिल किए गए हैं, लेकिन असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, इन चारों राज्यों का नाम याद कर लीजिए। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध छठवीं अनुसूची में किए गए हैं। एक प्रश्न और महत्वपूर्ण बनता है अनुसूचियों से कि संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो उत्तर है दोस्तों, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है और संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई है और इसमें कुल उनतीस विषय शामिल हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था का महत्वपूर्ण टॉपिक, भारतीय संविधान की अनुसूचियां।
तो इसमें हमने भारतीय संविधान की अनुसूचियां और उनसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जान लिया है और मुझे आशा है कि यदि अनुसूचियों से कोई प्रश्न पूछा जाता है आपकी परीक्षाओं में तो आप उसे सही सही सॉल्व करेंगे। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।